Alright, check it out guys, स्वागत है आपका स्टोन टेक में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं इंडिया में जल्दी लॉन्च होने वाले टॉप अपकमिंग smartphones के बारे में। जानेंगे इन mobile की कंप्लीट डिटेल्स के बारे में और इनमें से कौन सा mobile आपके बजट के अकॉर्डिंग आपके लिए एकदम परफेक्ट रहेगा। सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस सेगमेंट के पहले mobile के बारे में, जो कि Samsung Galaxy S twenty four Ultra। तो इस mobile में आपको 6.8 इंचेस के एक डायनामिक एमोलेड डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी। रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज होगा। अगर बात करें इस mobile के प्लेटफॉर्म की तो इस mobile में एंड्रॉइड 14 ऑपरेटिंग सिस्टम आपको देखने को मिलेगा। तो आपको इस mobile में थोड़े से ब्लूटूथ्स भी देखने को मिलेंगे। चिपसेट स्नैपड्रैगन 8 जेन 3 होगा, तो आपको इस mobile में काफ़ी तगड़ा प्रोसेसर भी देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस mobile के ग्राफिक्स की तो इस mobile में एडिनो 750 जीपीयू आपको देखने को मिल जाएगा। अगर बात करें इस mobile के मेन कैमरे की तो आपको इस mobile में 212, 10 और 50 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। सेल्फी कैमरा इस mobile में 12 मेगापिक्सल होगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की तो इस mobile में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको अंडर डिस्प्ले देखने को मिलेगा। बैटरी इस mobile में 5000 एम एच की होगी। चार्जिंग की बात करें तो इस mobile में आपको 45 वॉट की फास्ट चार्जिंग भी देखने को मिल जाएगी। और इंडिया में इस mobile का प्राइस 92,999 होगा। ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों सैमसंग की तरफ से आपको इस mobile में सारे फीचर एकदम एडवांस टॉप एंड देखने को मिलेंगे, बस इस mobile का प्राइस थोड़ा हाई होगा। तो चलिए अब बात करते हैं इस सेगमेंट के अगले mobile के बारे में, जो कि है वन प्लस ट्वेल्व प्रो। इस mobile में 6.7 इंचेस के एक फ्लूइड एमोलेड डिस्प्ले आपको इस mobile में देखने को मिलेगी। रिफ्रेश रेट 144 हर्ट्ज होगा। ऑपरेटिंग सिस्टम आपको इस mobile में एंड्रॉइड 14 देखने को मिलेगा। चिपसेट स्नैपड्रैगन 8 जेन 3 होगा। अगर बात करें इस mobile के ग्राफिक्स की तो इस mobile में एडिनो 750 जीपीयू आपको देखने को मिलेगा। तो गेमिंग ग्राफिक्स आपको इस mobile में एकदम क्लियर देखने को मिलेंगे। मेन कैमरा 64, 58 और 5 मेगापिक्सल का एक क्वाड कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा और 32 मेगापिक्सल का इस mobile में सेल्फी कैमरा होगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की तो इस mobile में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको अंडर डिस्प्ले देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस mobile के बैटरी की तो इस mobile में 5000 एम एच का एक एल I P battery आपको देखने को मिलेगी और 100 वॉट के आपको फास्ट चार्जिंग का फीचर भी इस mobile में देखने को मिल जाएगा। और इंडिया में इस mobile का प्राइस 65,999 होगा। ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों वन प्लस की तरफ से आपको इस mobile में सारे फीचर काफ़ी अच्छे देखने को मिलेंगे, स्पेशली इस mobile की डिस्प्ले और प्लेटफॉर्म सेगमेंट। तो मेरे अकॉर्डिंग अगर आपको एक अच्छी परफॉर्मेंस वाला गेमिंग फोन चाहिए तो आप ये mobile ले सकते हैं। अब इस सेगमेंट में अगला mobile आता है ऑनर हंड्रेड फाइव जी। इस mobile में 6.7 इंचेस के एक ओलेड डिस्प्ले आपको इस mobile में देखने को मिलेगी। रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज होगा। ऑपरेटिंग सिस्टम एंड्रॉइड 13, अगर बात करें इस mobile के प्रोसेसर की तो आपको इस mobile में स्नैपड्रैगन 7 जेन 3 चिपसेट देखने को मिलेगा और ग्राफिक्स एड्रीनो 720 होंगे। अगर बात करें इस mobile के मेन कैमरे की तो आपको इस mobile में 50 और 12 मेगापिक्सल का एक डुअल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। सेल्फी कैमरा इस mobile में 50 मेगापिक्सल होगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की तो इस mobile में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको अंडर डिस्प्ले देखने को मिलेगा और बैटरी इस mobile में 5000 mAh होगी। अगर बात करें इस mobile के चार्जिंग की तो आपको इस mobile में 100 वाट के फास्ट चार्जिंग का फीचर भी देखने को मिल जाएगा और इंडिया में इस mobile का प्राइस 29,390 होगा। ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों ऑनर की तरफ से आपको इस mobile में सारे ही फीचर काफ़ी अच्छे देखने को मिलेंगे। तो मेरे अकॉर्डिंग अगर आपका तीस हज़ार का बजट है तो आप ये mobile ले सकते हैं। अब इस सेगमेंट में अगला mobile आता है Xiaomi Redmi K70 Pro, जिसमें आपको 6.67 इंचेस के एक ओलेड डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी। रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज होगा, ऑपरेटिंग सिस्टम एंड्रॉइड 14 होगा, चिपसेट स्नैपड्रैगन 8 जेन 3 आपको देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस mobile के ग्राफिक्स की तो इस mobile में एडिनो 750 जीपीयू आपको देखने को मिलेगा। तो गेमिंग ग्राफिक्स इस mobile में एकदम किलर होंगे। अगर बात करें मेन कैमरे की तो आपको इस mobile में 50, 50 और 12 मेगापिक्सल का एक ट्रिपल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा और सेल्फी कैमरा इस mobile में 16 मेगापिक्सल होगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की तो इस mobile में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको अंडर डिस्प्ले देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस mobile के चार्जिंग की तो इस mobile में 120 वाट का फास्ट चार्जिंग का फीचर भी आपको देखने को मिलेगा और इंडिया में इस mobile का प्राइस 39,490 होगा। ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों इस mobile में सारे फीचर आपको काफ़ी अच्छे देखने को मिलेंगे। तो मेरे अकॉर्डिंग अगर आपका 40,000 का बजट है तो आप ये mobile ले सकते हैं। अब इस सेगमेंट में अगला mobile आता है सैमसंग गैलेक्सी M44, जिसमें आपको 6.58 इंचेस की एक PLS LCD display आपको देखने को मिलेगी। रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज होगा। ऑपरेटिंग सिस्टम इस mobile में एंड्रॉइड 13 होगा। अगर बात करें इस mobile के प्रोसेसर की तो आपको इस mobile में स्नैपड्रैगन 888 चिपसेट देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस mobile के ग्राफिक्स की तो इस mobile में एड्रीनो 660 जीपीयू आपको देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस mobile के मेन कैमरे की तो आपको इस mobile में 52 और 2 मेगापिक्सल का एक ट्रिपल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा और इस mobile में 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा होगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की तो आपको इस mobile में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको साइड माउंटेड देखने को मिलेगा और बैटरी सेगमेंट इस mobile में 5000 mAh की होगी। और चार्जिंग की बात करें तो इस mobile में 25 वाट के फास्ट चार्जिंग का फीचर भी आपको देखने को मिल जाएगा और इंडिया में इस mobile का प्राइस 29,999 होगा। दोस्तों इस mobile का सबसे बड़ा हाईलाइटिंग पॉइंट होगा इस mobile का मेन कैमरा। तो मेरे अकॉर्डिंग अगर आपका तीस हज़ार का बजट है तो आप ये mobile ले सकते हैं। अब इस सेगमेंट में अगला mobile आता है ओप्पो रेनो 11, जिसमें आपको 6.7 इंचेस की एक ओलेड डिस्प्ले आपको इस mobile में आपको देखने को मिलेगी। रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज होगा। Operating system Android 14, chipset MediaTek Dimensity 8200 आपको देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस mobile के ग्राफिक्स की तो इस mobile में माली 610 MC6 GPU आपको देखने को मिलेगा। मेन कैमरा 58 और 32 मेगापिक्सल का एक ट्रिपल कैमरा सेटअप होगा। सेल्फी कैमरा इस mobile में 32 मेगापिक्सल का होगा।
फिंगरप्रिंट सेंसर इस mobile में अंडर डिस्प्ले होगा। अगर बात करें इस mobile के बैटरी की तो इस mobile में 4800 mAh के LiFePO बैटरी आपको देखने को मिलेगी। और चार्जिंग की बात करें तो इस mobile में 67 वाट की फास्ट चार्जिंग का फीचर भी होगा। और इंडिया में इस mobile का प्राइस 29,690 होगा। ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों की तरफ से आपको इस mobile में सारे फीचर एकदम एडवांस देखने को मिलेंगे। तो मेरे अकॉर्डिंग अगर आपको एक अच्छा कैमरा वाला गेमिंग फोन चाहिए तो आप ये mobile ले सकते हैं। अब इस सेगमेंट में अगला mobile आता है वीवो iQOO 12 Pro, जिसमें 6.78 इंचेस के एक LTPO AMOLED display आपको देखने को मिलेगी। रिफ्रेश रेट 144 हर्ट्ज होगा। ऑपरेटिंग सिस्टम इस mobile में एंड्रॉइड 14 होगा। अगर बात करें इस mobile के प्रोसेसर की तो आपको इस mobile में स्नैपड्रैगन 8 जेन 3 चिपसेट देखने को मिलेगा। जीपीयू एडिनो 750 होगा। मेन कैमरा 50, 64 और 50 मेगापिक्सल का एक ट्रिपल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। और इस mobile में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा होगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की तो आपको इस mobile में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको अंडर डिस्प्ले देखने को मिलेगा। और बैटरी इस mobile में 5100 mAh की होगी। अगर बात करें इस mobile के चार्जिंग की तो इस mobile में 120 वाट की फास्ट चार्जिंग का फीचर भी आपको देखने को मिल जाएगा। और इंडिया में इस mobile का प्राइस 58,090 होगा। ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों वीवो की तरफ से आपको इस mobile में काफ़ी अच्छा कैमरा सेगमेंट देखने को मिलेगा। तो मेरे अकॉर्डिंग अगर आपको एक अच्छा कैमरा वाला फ़ोन चाहिए तो आप ये mobile ले सकते हैं। अब इस सेगमेंट में अगला फ़ोन आता है वीवो X100 Pro, जिसमें आपको 6.78 इंचेस के एक LTPO AMOLED display आपको देखने को मिलेगी। रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज होगा। ऑपरेटिंग सिस्टम इस mobile में एंड्रॉइड 14 होगा। चिपसेट मीडियाटेक डायमेंसिटी 9300 आपको देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस mobile के ग्राफिक्स की तो इस mobile में इमोर्टलिस G720 MC12 GPU आपको देखने को मिलेगा। और मेन कैमरा इस mobile में 50, 50 और 50 मेगापिक्सल का एक ट्रिपल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। और सेल्फी कैमरे की बात करें तो इस mobile में 32 मेगापिक्सल का एक फ्रंट कैमरा आपको देखने को मिलेगा। और फिंगरप्रिंट सेंसर आपको इस mobile में अंडर डिस्प्ले देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस mobile के बैटरी की तो इस mobile में 5400 mAh के एक LiFePO बैटरी आपको देखने को मिलेगी। और चार्जिंग की बात करें तो इस mobile में 100 वाट के फास्ट चार्जिंग का फीचर भी होगा। और इंडिया में इस mobile का प्राइस 57,090 होगा। ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों वीवो की तरफ से आपको इस mobile में एकदम फ्लैगशिप ग्रेड के फीचर्स देखने को मिलेंगे। तो मेरे अकॉर्डिंग अगर आपको एक अच्छा कैमरा वाला फ़ोन चाहिए तो आप ये mobile ले सकते हैं। अब इस सेगमेंट में अगला mobile आता है वन प्लस ट्वेल्व, जिसमें 6.82 इंचेस के एक LTPO AMOLED display आपको देखने को मिलेगी। रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज होगा। ऑपरेटिंग सिस्टम इस mobile में एंड्रॉइड 14 होगा। चिपसेट स्नैपड्रैगन 8 जेन 3 होगा। जीपीयू एडिनो 750 आपको देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस mobile के मेन कैमरे की तो आपको इस mobile में 50, 64 और 48 मेगापिक्सल का एक ट्रिपल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। सेल्फी कैमरा इस mobile में 32 मेगापिक्सल होगा। फिंगरप्रिंट सेंसर आपको इस mobile में अंडर डिस्प्ले देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस mobile के बैटरी की तो आपको इस mobile में 5400 mAh के LiFePO बैटरी आपको देखने को मिलेगी। और चार्जिंग की बात करें तो इस mobile में 100 वाट की फास्ट चार्जिंग का फीचर भी होगा। और इंडिया में इस mobile का प्राइस 50,690 होगा।
ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों वन प्लस की तरफ से आपको इस mobile में काफ़ी एडवांस फीचर देखने को मिल जाएंगे। तो मेरे अकॉर्डिंग अगर आपका अस्सी हज़ार का बजट है तो आप ये mobile ले सकते हैं। अब इस सेगमेंट में अगला फ़ोन आता है Xiaomi Redmi K70e, जिसमें आपको 6.67 इंचेस के एक OLED display आपको देखने को मिलेगी। रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज होगा। ऑपरेटिंग सिस्टम इस mobile में एंड्रॉइड 14 होगा। अगर बात करें इस mobile के प्रोसेसर की तो आपको इस mobile में MediaTek Dimensity 8300 chipset देखने को मिलेगा। GPU Mali G six hundred fifteen M C six होगा। अगर बात करें इस mobile के मेन कैमरे की तो आपको इस mobile में 64, 8 और 2 मेगापिक्सल का एक ट्रिपल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। सेल्फी कैमरा इस mobile में 16 मेगापिक्सल होगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की तो आपको इस mobile में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको अंडर डिस्प्ले देखने को मिलेगा और बैटरी इस mobile में 5500 mAh की होगी। और चार्जिंग की बात करें तो इस mobile में आपको 90 वॉट के फास्टर चार्जिंग का फीचर भी देखने को मिल जाएगा। और इंडिया में इस mobile का प्राइस 23,590 होगा। ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों Xiaomi की तरफ से आपको इस mobile में चौबीस हज़ार में काफ़ी अच्छे फीचर देखने को मिल जाएंगे। तो मेरे अकॉर्डिंग अगर आपको लो बजट में एक अच्छा फ़ोन चाहिए तो आप ये mobile ले सकते हैं। अब इस सेगमेंट में अगला mobile आता है Samsung Galaxy A35, जिसमें आपको 6.6 इंचेस के एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी। रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज होगा। ऑपरेटिंग सिस्टम इस mobile में एंड्रॉइड 13 होगा। चिपसेट MediaTek Dimensity 1080 होगा। अगर बात करें इस mobile के ग्राफिक्स की तो आपको इस mobile में Mali G sixty eight M C four G P आपको देखने को मिलेगा। मेन कैमरा 48, 8 और 5 मेगापिक्सल का एक ट्रिपल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। सेल्फी कैमरा इस mobile में 16 मेगापिक्सल होगा। फिंगरप्रिंट सेंसर आपको इस mobile में साइड माउंटेड देखने को मिलेगा और इस mobile में 5000 mAh की काफ़ी बड़ी LFP बैटरी आपको देखने को मिलेगी। अगर बात करें इस mobile के चार्जिंग की तो इस mobile में 25 वॉट के फास्टर चार्जिंग का फीचर भी होगा और इंडिया में इस mobile का प्राइस 28,999 होगा। ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों सैमसंग की तरफ से आपको इस mobile में सारे फीचर एकदम एडवांस टॉप एंड देखने को मिलेंगे। तो मेरे अकॉर्डिंग अगर आपका 29,000 का बजट है तो आप ये mobile ले सकते हैं। अब इस सेगमेंट में अगला फ़ोन आता है Honor 100 Pro, जिसमें आपको 6.78 इंचेस के एक OLED display आपको देखने को मिलेगी। रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज होगा। ऑपरेटिंग सिस्टम इस mobile में एंड्रॉइड 13 होगा। चिपसेट स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 आपको देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस mobile के ग्राफिक्स की तो इस mobile में एडिनो 740 जीबी आपको देखने को मिलेगा। मेन कैमरा 50, 32 और 12 मेगापिक्सल का एक ट्रिपल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। सेल्फी कैमरा इस mobile में 50 और 2 मेगापिक्सल का एक डुअल कैमरा सेटअप होगा। फिंगरप्रिंट सेंसर आपको इस mobile में अंडर डिस्प्ले देखने को मिलेंगे। अगर बात करें इस mobile के बैटरी की तो इस mobile में 5000 mAh के काफ़ी बड़ी LFP बैटरी आपको देखने को मिलेगी। अगर बात करें इस mobile के चार्जिंग की तो इस mobile में 100 वाट के फास्ट चार्जिंग का फीचर भी आपको देखने को मिलेगा और इंडिया में इस mobile का प्राइस 39,990 होगा। ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों ऑनर की तरफ से आपको इस mobile में सारे फीचर एकदम एडवांस देखने को मिलेंगे। मेरे अकॉर्डिंग इस mobile का सबसे बड़ा हाईलाइटिंग पॉइंट होगा इस mobile का प्लेटफॉर्म और मेन कैमरा। तो मेरे अकॉर्डिंग दोस्तों अगर आपको चालीस हज़ार में अच्छा फ़ोन चाहिए तो आप ये mobile ले सकते हैं।
अब इस सेगमेंट में अगला फ़ोन आता है Xiaomi Poco X6 5G, जिसमें आपको 6.67 इंचेस के एक एमोलेड डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी। रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज होगा। ऑपरेटिंग सिस्टम इस mobile में एंड्रॉइड 13 होगा। चिपसेट स्नैपड्रैगन 7s Gen 2 होगा। अगर बात करें इस mobile के ग्राफिक्स की तो इस mobile में एडिनो 710 जीपीयू आपको देखने को मिलेगा। मेन कैमरा 64, 8 और 2 मेगापिक्सल का एक ट्रिपल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा और इस mobile में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा होगा। फिंगरप्रिंट सेंसर आपको इस mobile में अंडर डिस्प्ले देखने को मिलेगा। अगर बैटरी की बात करें तो इस mobile में 5100 एम एच के एल बैटरी आपको देखने को मिलेगी। और चार्जिंग की बात करें तो इस mobile में 33 वॉट के फास्ट चार्जिंग का फीचर भी आपको देखने को मिलेगा। और इंडिया में इस mobile का प्राइस पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे होगा। ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों Xiaomi की तरफ से आपको इस mobile में काफ़ी कम प्राइस में काफ़ी अच्छे फीचर देखने को मिल जाएंगे। तो मेरे अकॉर्डिंग अगर आपका बीस हज़ार का बजट है तो आप ये mobile ले सकते हैं। अब इस सेगमेंट में अगला फ़ोन आता है Vivo X100, जिसमें 6.78 इंचेस के एक L T P O AMOLED display आपको देखने को मिलेगी। रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज होगा। ऑपरेटिंग सिस्टम इस mobile में एंड्रॉइड 14 होगा। चिपसेट मीडियाटेक डायमेंसिटी 9300 आपको देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस mobile के ग्राफिक्स की तो इस mobile में Immortalis G seven hundred twenty M C twelve G P U आपको देखने को मिलेगा। मेन कैमरा आपको इस mobile में 50, 64 और 50 मेगापिक्सल का एक ट्रिपल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। सेल्फी कैमरा इस mobile में 32 मेगापिक्सल का होगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की तो आपको इस mobile में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको अंडर डिस्प्ले देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस mobile के बैटरी की तो आपको इस mobile में पाँच हज़ार एम एच की काफ़ी बड़ी एल एफ पी ओ बैटरी आपको देखने को मिलेगी और 120 वॉट की फास्ट चार्जिंग भी होगी। और इंडिया में इस mobile का प्राइस 45,690 होगा। ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों वीवो की तरफ से आपको इस mobile में सारे फीचर एकदम डिसेंट देखने को मिलेंगे। तो मेरे अकॉर्डिंग अगर आपको एक अच्छे कैमरा वाला गेमिंग फ़ोन चाहिए तो आप ये mobile ले सकते हैं। अब इस सेगमेंट में अगला फ़ोन आता है Samsung Galaxy S23 FE, जिसमें आपको 6.4 इंचेस के एक डायनामिक एमोलेड 2x display आपको देखने को मिलेगी। रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज होगा। ऑपरेटिंग सिस्टम इस mobile में एंड्रॉइड 13 होगा। चिपसेट एक्सिनोस 2200 आपको देखने को मिलेगा। जीपीयू इस mobile में एड्रीनो 730 होगा। तो आपको इस mobile में काफ़ी अच्छे गेमिंग ग्राफिक्स भी देखने को मिलेंगे। मेन कैमरा इस mobile में 58 और 12 मेगापिक्सल का एक ट्रिपल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। अगर सेल्फी कैमरे की बात करें तो इस mobile में 10 मेगापिक्सल का एक फ्रंट कैमरा भी आपको देखने को मिलेगा। फिंगरप्रिंट सेंसर आपको इस mobile में अंडर डिस्प्ले देखने को मिलेगा। अगर बैटरी की बात करें तो इस mobile में 4500 एम एच के एल बैटरी भी आपको देखने को मिलेगी। अगर बात करें इस mobile के चार्जिंग की तो इस mobile में 25 वॉट के फास्ट चार्जिंग का फीचर भी आपको देखने को मिलेगा। और इंडिया में इस mobile का प्राइस 59,999 होगा। ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों इस mobile में काफ़ी तगड़े तगड़े फीचर आपको देखने को मिल जाएंगे। मेरे अकॉर्डिंग दोस्तों इस mobile का सबसे बड़ा हाईलाइटिंग पॉइंट होगा इस mobile का कैमरा सेगमेंट। अगर आपको एक अच्छा कैमरा वाला गेमिंग फ़ोन चाहिए तो आप ये mobile ले सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना और कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।